Students learn module 12 day 1 reason for being लेके मैं हाजिर हूँ, तो प्लीज़ लास्ट तक बने रहिएगा और वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि इसी के थ्रू आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मैं स्टेप बाय स्टेप प्रोवाइड करने वाली हूँ, क्योंकि वीडियो थोड़ी लंबी होगी क्योंकि आज काफ़ी कुछ सीखने के लिए है स्टेप बाय स्टेप, तो लास्ट तक प्लीज़ इसलिए करीब बने रहिएगा, पेशेंस रखिएगा। आपको सिखाने के लिए मुझे भी सीखना होता है, so please be patience. Okay, so let's get started. Part A में आपका है, पार्ट ए में आपका है लैंग्वेज गोल्स। लैंग्वेज गोल्स में आपका आ जाता है, फर्स्ट आपका है practice speaking, writing, listening and reading skill that you learned in module 1 to 11 to identify, appreciate employment opportunities. Okay, जो आपने 11, uh, module 1 11 तक जो भी सीखा है उसकी प्रैक्टिस करनी है। ओके, और आइडेंटिफाई करना है आपकी जो भी जॉब रिलेटेड अपॉर्चुनिटीज आपकी हैं। ओके, सो उसको आइडेंटिफाई करना है। जो आपने reading skill, listening skill, writing skill जो सीखी है उसमें आपका क्या पैशन है, वही चीज़ें हैं जो हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। तो बी प्रैक्टिस, हमेशा बोलती हूँ, हमेशा एफ आपको कराता है प्रैक्टिस से ही, क्योंकि वो हमारे ब्रेन में एज अ फिक्स हो जाता है, वो हमें मेमोराइज रहता है, इसलिए प्रैक्टिस पे फोकस किया जाता है। ठीक है, सो प्रैक्टिस कीजिए अपनी स्किल्स को और जो भी अपॉर्चुनिटीज आपके एम्प्लॉयमेंट में हैं उनको आइडेंटिफाई करना है। ओके, देन नेक्स्ट आपका है prepare and practice presenting information with visual appeals. Okay, so जो भी आप प्रेजेंट, प्रेजेंट कर रहे हो, ओके, उसके बारे में इंफॉर्मेशन आपको कलेक्ट करनी है, उसमें भी आपको सीखना है, प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, आई होप आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट आपका है understand that, understand that all of us have a purpose, a purpose to exist that we should explore in our daily life. Okay, आपकी लाइफ का पर्पस क्या है, आपकी लाइफ का एम, पैशन क्या है, उसको आप आइडेंटिफाई करोगे। ओके, और उसको अंडरस्टैंड uh, करोगे जो भी आपका लाइफ से रिलेटेड है, तो उसमें अपनी लाइफ को एग्जिस्ट करना है, आपकी लाइफ का पर्पस, आप अपनी लाइफ में करना क्या चाहते हो, पैशन क्या है, गोल्स क्या हैं जो कि आपको हेल्प करे आपकी आगे की लाइफ में। सो वो चीज़ आपको समझना है। नेक्स्ट आपका है explore ikigai to link their interest with Well paying employment opportunities and social okay so ikigai एक ऐसी चीज होती है जो जापानीज जो जापानीज होते हैं उसको फॉलो करते हैं अपने पैशन उनका इकिगाई मीन्स एक डायग्राम होता है, मैं आगे अभी आपको शो कर दूंगी। इकिगाई में हर तरह की आपका इंटरेस्ट किस चीज में है उसको आपको सेलेक्ट करना होता है। ओके, सो सो मैं तो अपने पैशन को ही सेलेक्ट करूंगी जिसमें मेरा ज़्यादा इंटरेस्ट है। ओके, क्योंकि जिसमें ज़्यादा इंटरेस्ट होता है वही चीज़ आपके लिए बहुत यूजफुल होती है, क्योंकि उसी को करने के लिए आप बार बार फोकस करते हो। ठीक है, तो आप मैं तो अपने पैशन की तरफ जाना चाहूँगी क्योंकि मुझे वीडियोस क्रिएट करना बहुत अच्छा लगता है आपके लिए, आपको हेल्प करना, आपको गाइड करना, आपके लिए कुछ ना कुछ लेके आना। कोशिश करती हूँ मैं एफ ए की ज़्यादा लाऊं क्योंकि मुझे एफ ए ने काफ़ी कुछ आ, हेल्प करी है। एफ ए एक गोल्डन चांस है, तो मैं पहले एफ ए को ही ज़्यादा फॉलो कर रही हूँ। शुरू से आप अगर आ, मेरी वीडियोस फर्स्ट वीडियोस पे जाएंगे और काफ़ी सारे करेंगे तो मैं आप देखेंगे मेरा उसमें पैशन कितना था क्रिएट करना, लोगों को बताना एफ ए कितनी अच्छी चीज़ है, एफ ए आपको क्या सिखाता है, एफ ए आपको बारे में। तो मैं कोशिश करती हूँ ज़्यादा से ज़्यादा एफ ए पर ही फोकस किया है। और भी चीज़ें आपके लिए हैं बट मेरे पास मैं आपके लिए पहले एफ ए की बुक लाना चाहती हूँ, देन और चीज़ें आपके लिए लाऊंगी और एक्सप्लोर करूंगी जो स्टूडेंट को हेल्प कर सके और इग्नू से रिलेटेड हैं, ड्यू से रिलेटेड है, एन आई एस से रिलेटेड है, मैं करना चाहती हूँ। बट सबसे ज़्यादा फोकस अभी फ़िलहाल आपके लिए ये है क्योंकि फ्री ऑफ कॉस्ट है ये जो एफ ए है, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको प्रोवाइड करता है, इसमें आपको एक पेनी नहीं देनी होती। तो एफ ए फर्स्ट प्लेटफॉर्म है हर एक स्टूडेंट के लिए जो एक जिनके पास इनकम के रिसोर्स नहीं है तो वो इंग्लिश सीखना चाहिए। इंग्लिश एक ऐसा प्लेटफॉर्म है आजकल सबको आना चाहिए। तो मैं कोशिश करती हूँ, ये मेरा पैशन है, तो मैं आप तक एक ऐसी चीज़ ला रही हूँ जो आपको हेल्प कर सके। ठीक है, सो आई होप आप ये समझ लेंगे। तो, तो ये मेरा पैशन है, आपको अपने पैशन की तरफ जाना। इकिगाई आपको पैशन की तरफ अभी आगे आपका डायग्राम दिखाऊंगी उसका। ओके, इकिगाई का, तो आप समझ जाएंगे। और ये हमने पहले भी सीखा है एफ ए में, तो ये मैं चीज़ समझ सकती हूँ। ओके, सो नेक्स्ट आपका है explore developing career path with the help of pretend passion. Okay, जैसा कि मैंने पैशन की तरफ किया, सो वो आप एक्सप्लोर करोगे इकिगाई के थ्रू और फैसिलिटेटर भी आपको गाइड करेंगे कैसे अपने पैशन को डेवलप करना। Passion is more important.
अगर पैशन नहीं होगा तो सीखने का इंटरेस्ट नहीं होगा। ओके, सो पैशन बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आपका है appreciate, appreciate that passion is an ingredient in any journey to excellence. Okay, so passion is an ingredient. Passion एक ऐसी चीज है जो आपकी जर्नी में कोई ना कोई चांस, कुछ ना कुछ लाता है। पैशन नहीं हो, इंटरेस्ट नहीं हो तो आप कुछ नहीं कर सकते। वो भी चीज़ आपको इसमें सिखाई जाएगी। ओके, सो इंग्रेडिएंट क्या है यहाँ? इंग्रेडिएंट एक थिंग, एक चीज़ है इन इंग्लिश मीनिंग में। ओके, कोई भी चीज़ के लिए जैसे हम कोई, अ, डिश बनाते हैं उसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट लगेंगे, क्योंकि मैं काफ़ी सारी वीडियोस देखती हूँ उसमें भी चीज़ कहते हैं इंग्रेडिएंट क्या होंगे। तो यहाँ पे आपके पैशन का इंग्रेडिएंट क्या है वो चीज़ आपको सिखाया जाएगा। ठीक है, सो ये लेसन बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आगे देखते हैं।
State
लगे फोकस लैंग्वेज ट्रेनिंग में आपका आ जाता है get feedback on following topics, जो कि हम हमेशा डिस्कस करते हैं, minimum pairs, okay, then grammar और ग्रामर से रिलेटेड है, देन, uh, quizzes हैं एंड साउंड से रिलेटेड है, जो कि हम हमेशा डिस्कस करते हैं। ये तो आपको आ ही गया होगा। ओके, सो नेक्स्ट आपका है, uh, explore their reason for being in the world. इसकी मीनिंग क्या है? मो-, काफ़ी सारे स्टूडेंट अब इसको सर्च करते होंगे, तो इसकी मीनिंग होती है आपकी लाइफ में होने की वजह, वजह क्या है, आप किस वजह से इन द वर्ल्ड में हैं, क्या रीजन है, what reason for being in the world. So मेरा रीजन यह है कि मेरा, मेरा रीजन ये है कि I want to become a helpful for you in this world, making a video. Okay, so as a YouTuber, so please help me and share my videos to all the students. And एक और रीजन है with my daughter, she is a very cutest girl in the world. दो रीजंस हैं, <clears throat> एक making a video for you and live with my daughter. So ये मेरे रहने की वजह है इस दुनिया में। आपकी क्या है? सो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा। Okay students and learner, and next आपका है connect ikigai framework to career options. तो हम ये आगे अभी डिस्कस करेंगे इकिगाई को। Then okay, straighten language by practicing minimum pairs, इसकी भी आप प्रैक्टिस करोगे। And take ownership of receiving and Employment feedbacks, जो ये भी हमने जो डिस्कस करा फीडबैक्स। सो फीडबैक आप भी दे सकते हो, आपके ग्रुप ऑफ फ्रेंड के थ्रू भी दे सकते हो, एज अ सिंगल पर्सन भी, एज अ फैसिलिटेटर भी आपको गाइड कर सकते हैं according to the branch. Okay students and learners, so next आगे देखते हैं। Students and learner, part B में आपका हायरिंग सिस्टम यानी जॉब प्रोसेस क्या होता है उसके, ये हमने पहले भी मॉड्यूल में डिस्कस किया है। ओके, सो ये सारा जो हायरिंग सिस्टम होता है, defining career goals, employment document, resume and cover letter, short listing jobs, elevator speech, networking and job fairs, assessment test, job interview, offer letter, ये सब हैं। सो ये आपको फिर से सिखाया जाएगा क्योंकि <clears throat> जॉब से रिलेटेड है, पैशन से रिलेटेड है, करियर से रिलेटेड है, वो सारी चीज़ इसमें आती है जो भी आपकी वर्क से रिलेटेड है। सो, uh, ये हमने पहले भी डिस्कस किया था और इसके लिंक को भी शेयर किया था, वही लिंक मैं फिर से शेयर करूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो प्लीज चेकआउट कर लीजिएगा। ओके, नेक्स्ट आपका पार्ट सी में है कॉन्सेप्ट रूल, जो मॉड्यूल 12 का आपका कॉन्सेप्ट होगा, कंपटीशन होगा, जो पार्ट उस पार्टिसिपेट करोगे उसके रूल्स हैं इसमें। सो, वो राइट डाउन है, ठीक है। सो, ये आपको रीड कर लेगा। In this modules concept you will work on a pretend passion. Okay, जो आपका कॉन्सेप्ट होने वाला है उसमें आप एज अ आपका पैशन क्या हो वो प्रेजेंट करोगे, उसके रिगार्डिंग होगा, जॉब से रिगार्डिंग होगा, आपका करियर से रिगार्डिंग होगा। सो, वो चीज़ होने वाला है। सो, उससे रिलेटेड आपको प्रोजेक्ट दिए जाएंगे। ओके, सो उसकी डिटेल यहाँ पे राइट डाउन है। Each houses will select a profession to work on. Okay, 4 houses होते हैं, ठीक है। हर एक हाउसेस को एक पैशन सेलेक्ट करना है, देन उस पर वर्क करना है। Okay, the house will research their selected passion throughout the module and document their finding in their okay activity. Okay, her houses को अपने जो पैशन उसमें सेलेक्ट करा है उसके कुछ डॉक्यूमेंट्स उसके बारे में रिसर्च करनी है। ओके, फीड ओके जो एक्टिविटी बुक है उसमें आपको फिलअप करना है। ओके, वो इसमें बोला जा रहा है। नेक्स्ट आपका है at the end of the module each house will present their findings in their in the form of the career tree and deliver a 5 minute group presentation. Okay, आपको करियर ट्री इसमें प्रेजेंट करना होगा, देन ग्रुप ऑफ फ्रेंड के साथ प्रेजेंट, प्रेजेंटेशन भी देना होगा 5 मिनट का। ओके, इसमें लिखा है, मैं आपको बोल के बता रही हूँ, अगर कुछ प्रोनाउंसिएशन गड़बड़ है तो रीड भी कर लीजिएगा आप, आपको मैं बता दे रही हूँ। देन नेक्स्ट आपका है the career tree will be assessed using the ikigai rubric. Okay, तो ये चीज का भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट आपका है the winning house and the lone ranger award will be decided based on the highest score of the, okay, जो आपका स्कोर हो डिसाइड करेगा आपका सर्टिफिकेट। ओके, जो भी आप परफॉर्मेंस देंगे। ऑलराइट स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स, ग्रुप के साथ और इंडिविजुअल दोनों, वो आपका परफॉर्म, जो भी आप परफॉर्म करते हो उसके अकॉर्डिंगली होगा। नेक्स्ट आपका पार्ट डी में है कॉन्सेप्ट पॉइंट्स, जो ये हम हमेशा डिस्कस करते हैं। Attendance 5 point, daily task 5, class participant 5 point, 5 point and ikigai project आपको दिया जाएगा 15 पॉइंट और प्रेजेंटेशन आपका 30 पॉइंट्स का रहेगा। ओके, कॉन्सेप्ट के points and then bonus point आपको master teacher module 12 5 point, best informe 5 point. Okay, I hope आप समझ गए होंगे। The ikigai project will be judged as a team. Each individual member will be assigned the team score. Okay, the point will be awarded to the house. ये चीज का भी आपको ध्यान रखना है। ओके स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स, आगे देखते हैं। स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स, चलिए अब एक्टिविटी बुक देख लेते हैं। एक्टिविटी बुक में आपका वर्ड लिस्ट है। ओके, सो इस पे भी आपको फोकस करना होगा, ये तो आपको आते ही होगा अब। ओके स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स, वही साउंड से रिलेटेड, वर्ड लिस्ट से रिलेटेड है। नेक्स्ट आपका आ जाता है पार्ट बी में सेल्फ रिफ्लेक्शन, ये कुछ न्यू है। पैशन एंड इंटरेस्ट, पैशन और इंटरेस्ट नहीं होता तो किसी भी चीज में आपका मन नहीं लगता, मन मीन इंटरेस्ट नहीं होता। ओके, सो फर्स्ट आप ये देखिए 1 टू 8 है, 1 टू 8 है, इनको फॉलो करना है। आपका इंटरेस्ट किस चीज में, आपका पैशन किस चीज में है, वो चीज आपको देखना है। यहाँ राइट डाउन है क्योंकि वीडियो काफी लंबी होती जा रही है, काफी लंबा ये मॉड्यूल हो, हो गया है। ओके, शॉर्ट में आपको बता देती हूँ। Work activities that you make come alive. Okay, And same as a loss, अगर, अगर आप इसमें इंजॉय कर रहे हैं, <clears throat> इसमें आपको इंटरेस्ट है, तो आप इसको ऑब्वियसली कि आप इसमें और ज़्यादा वर्क करेंगे। अगर आप इसमें लॉसिंग कर रहे हैं, आपका टाइम वेस्ट हो रहा है, तो आप इसको फॉलो नहीं करेंगे। तो ऐसे ही आपको रीड डाउन करके आपको उसको सेलेक्ट करना है, देन आपको डिस्कस करना है आपके क्लास में। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट आपका स्टूडेंट्स पार्ट सी में आपका आ गया इकिगाई, जिसका हम वेट कर रहे थे, इकिगाई। ओके, ये जापानीज पर्सन के, जापानीज के थ्रू ये क्रिएट किया गया था ताकि आप अच्छा प्रोफेशन, आपका पैशन, नीड, लव्स किस में है, कैसे आप इसको फॉलो करके एक अच्छा पैशन सेलेक्ट कर सकते हो, किस चीज़ में आप अच्छे, तो ये इनके थ्रू क्रिएट किया गया था। ओके, सो ये हमने पहले भी एफ ए में सीखा है, देन फिर से आपको सिखाया जा रहा है अच्छे से। आपको तो फैसिलिटेटर गाइड करेंगे, बट मैं कुछ हिंट दे देती हूँ। ओके, um, आप किस चीज़ को फॉलो करके, मैं कोशिश करूँगी आपको कहूँगी जिसमें आप बहुत अच्छे उसको सेलेक्ट कीजिए, क्योंकि पैशन, यहाँ पे पैशन पे फॉलो किया जाना ना, सो जिस चीज़ में आप अच्छे होते हो उसी में आपका पैशन जाता है। Okay, so go for it your passion, जिसमें आप बहुत अच्छे हो, तो मैं what you are good at पे सेलेक्ट करूंगी। आप अपने अकॉर्डिंगली कीजिएगा और जो आपको फैसिलिटेटर अच्छे से गाइड करेंगे उसको। ओके, देन इसको रीड कर लीजिएगा, क्योंकि अगर मैं रीड करने लग जाऊंगी तो बहुत वीडियो लंबी हो जाएगी। ऑलराइट स्टूडेंट्स, अलाना, सो नेक्स्ट आप आगे देखते हैं।
स्टूडेंट्स
आप पार्ट बी में, आपका पार्ट बी में pretended passion list one to ten, one to ten यहाँ पे पैशन लिस्ट दी गई है, आप इसमें से भी सेलेक्ट कर सकते हो। देन आपका पैशन क्या है, क्या रीजन है, क्यों उस पैशन को आप सेलेक्ट करोगे, ओके, क्यों आपका उसमें इंटरेस्ट है, देन आप यहाँ पे इनपुट करोगे, देन आपको यहाँ पे राइट डाउन करना है अपने accordingly. So do your best in your F A class. Alright students, next देखते हैं, नेक्स्ट क्या है।
स्टूडेंट्स
Last of the video part F, quiz on the verb tenses 1 to 10, fill in the blanks. मैंने आपके लिए ऑलरेडी करके रखा। देन फर्स्ट आप अपने अकॉर्डिंगली कीजिएगा, अगर आपसे कुछ मिस आउट हो जाता है देन इसमें से भी आप यूज कर सकते हैं और अपनी लर्निंग को और ज़्यादा इंक्रीज कर सकते हैं। आई ओके स्टूडेंट्स, सो आई होप आपको मेरी वीडियो यूजफुल लगेगी। ऑफ कोर्स आज की वीडियो काफ़ी यूजफुल लगेगी आपको, ओके, क्योंकि मैंने आपको अपने अपने अकॉर्डिंगली काफ़ी एक्सप्लेन करने की कोशिश करिए। अगर कुछ भी मिस आउट हो जाता है, कोई भी डाउट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं उसको क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगी। मैं मोस्ट ऑफ द student का 90% आंसर देने की कोशिश करती हूँ। Okay, so be share your messages in the comment section. Then और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं लिंक शेयर करूंगी, उसको भी चेकआउट कर लीजिएगा। Okay, so I hope useful लगी होगी तो please like and share and subscribe. Next video में मिलते हैं, तब तक के लिए टाटा, बाय बाय।